हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। I hope कि आप सभी घर में हो और लॉकडाउन को फॉलो कर रहे हो। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो Tally ERP 9 update से रिलेटेड है। I hope कि आप सभी को पता चल गया हो कि Tally ERP 9 जो कि हमारा जो इसका रिलीज वर्जन है 6.6 चल रहा था, लेकिन अब इन्होंने 6.6.1 इन्होंने एक नया अपडेट कर दिया है। उस नए अपडेट में क्या खासियत है और उसको किस तरीके से हम इंस्टॉल करेंगे, यानी अपने Tally ERP 9 को 6.6 से लेकर मतलब हमें 6.6 से 6.6.1 पे ले जाना है, उसको किस तरीके से उस पर अपडेट करेंगे। तो चलिए इसी चीज़ को मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताता हूं। दोस्तों जैसा कि आप अपना Tally ERP 9 जब ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद ही आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि रिलीज 6.6 आ रहा होगा, लेटेस्ट वर्जन नहीं आ रहा होगा 6.6.1। तो उस केस में आप लोग क्या करेंगे, आप लोग चाहें तो यहाँ से भी डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे इस वर्जन एंड अपडेट बॉक्स के अंदर, जब इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ये विंडो पॉपअप होगा। इसके बाद आपको यहीं पे ही आप लोग देख रहे होंगे Tally ERP 9 series release 6.60, तो हमें 6.6.1 को इंस्टॉल करना है। तो आप यहीं पे एंटर प्रेस कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ पे देखिए नीचे आ भी रहा है 6.6.1 रिलीज, जबकि यहाँ पे नहीं आ रहा। तो अगर आप लोग डाउनलोड भी करना चाहें तो आप लोग एरो का इस्तेमाल करके यहाँ से Tally ERP 9 6.6.1 अगर ये आपका शो हो रहा है ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करके आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। अगर नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं, आप लोग यहाँ पे भी क्लिक करके आप जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो ये आपका एक ब्राउजर ओपन कर देगा। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने क्लिक किया तो इसने मेरा ब्राउजर ओपन कर दिया और ये डायरेक्ट मुझे कहाँ ले जाएगा, tallysolution.com पे। और tallysolution.com पे ले जाने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन आएगा एक। इस डाउनलोड पे आपको कर देना है क्लिक और क्लिक करके उसको कर लेना है डाउनलोड। डाउनलोड तो आप लोग को करना आ ही जाएगा किस तरीके से करना है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ डाउनलोड पे तो ये डायरेक्ट मुझे क्या करेगा, वर्जन पे ले जाएगा कि आपको कौन से वर्जन को डाउनलोड करना है। तो जो लेटेस्ट होता है वो डायरेक्टली मेरे को वहाँ पे ले जाएगा। तो मैंने यहाँ क्लिक किया, क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए आप लोगों के सामने न्यू रिलीज 6.6.1 आ गया। अब आप चाहें तो डायरेक्टली इंस्टॉल कर ले या फिर डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करें। इंस्टॉल किस तरीके से किया जाता है, I hope कि मेरे जितने भी सब्सक्राइबर उन सबको आता हो। अगर फिर भी आप लोगों को इंस्टॉल करना नहीं आता, अपडेट करना नहीं आता, तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, मैं आप लोगों के लिए एक स्पेशली वीडियो बना दूंगा। मुश्किल से 2 से 3 मिनट की वीडियो होगी, उसमें मैं आप लोगों को बता दूंगा किस तरीके से हम इंस्टॉल करते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके अंदर खास क्या है और क्या नहीं। ये तो उन लोगों के लिए था दोस्तों जिन्होंने लाइसेंस वर्जन लिया होगा।
जिन्होंने लाइसेंस वर्जन ना लिया हो उनके लिए भी बता देता हूँ कि गूगल पे जाने के बाद आपको यहाँ पे tallysolution.com यहाँ पे टाइप करना है। टाइप करने के बाद आप लोगों को अगेन डाउनलोड के सेक्शन में जाना है और डाउनलोड के सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये वही लेकर आ जाएगा इंस्टॉल और डाउनलोड का। तो आप लोग यहाँ से डायरेक्टली इंस्टॉल कर ले या फिर डाउनलोड कर ले। अब चलिए जानते हैं कि रिलीज 6.6.1 के अंदर क्या है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं 6.6 के अंदर इन्होंने ब्राउजर से कनेक्ट कर दिया था रिमोट की तरह कि आप कहीं पे भी इंडिया में कहीं पे भी हो आप अपने टैली में जितना भी आपका बैलेंस है, प्रॉफिट है, लॉस है वो देख सकते हैं। लेकिन उन्होंने इसमें अपडेट किया, क्या किया कि आप लेजर को भी कॉस्ट सेंटर ब्रेकर के हिसाब से देख सकते हैं और जो आपके स्टॉक मूवमेंट हो रहे हैं वो भी आप देख सकते हैं। मतलब मेरे किस गोडाउन से किस गोडाउन में माल जा रहा है तो उसके रिपोर्ट भी आप लोग अब ईजिली टैली रिपोर्टिंग ब्राउजर में देख सकते हैं। इसके बाद फाइनेंशियल बिल में जो अपडेशन किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से, जो 1 अप्रैल 2020 से लागू हुआ है, वो भी आप लोग इसके अंदर चेंजेस देखेंगे। तीसरा पॉइंट जो इसके अंदर सबसे बड़ा मेजर चेंज लाया गया है वो है TDS on payment, जो हमारा सेक्शन 194K है, new nature of payment under section 194K। ये आप सभी जानते हैं 194K जो हमारे म्यूचुअल फंड से रिलेटेड होता है, तो उससे रिलेटेड टैली में क्या अपडेशन है, उसको किस तरीके से हम देखेंगे, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इस वीडियो में नहीं, इसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें प्रैक्टिकली बेस पर जो जो इनमें चेंजेस आए वो मैं आप लोगों को लाइव दिखा सकूँ। इसके बाद यहाँ पे देखिए TDS on salary for new tax, यानी जो भी हमारे सैलरी में न्यू टैक्स से रिलेटेड तो डिडक्शन वगैरह होते थे, एलिजिबल होता था, क्या रेट होते थे, जो भी थे। यहाँ पे देखिए new concession income tax rate with predefined eligible allowance and education, इनसे रिलेटेड जो चेंज है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। हालांकि अभी सिर्फ मैं आपको जो इसके पॉइंट ऑफ व्यू है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। और यहाँ पे आप देखेंगे TDS on salary for old and new tax, यानी इनके बीच में भी कंपेयरिंग इन्होंने दिखाया, बहुत अच्छा फीचर होगा, ये देखेंगे हम। जो सबसे बड़ा मेजर इसके अंदर अपडेशन लाया गया है दोस्तों वो है gstr-3b और TDS की जो हम रिटर्न फाइल करते हैं, ये दोनों चीज़ इसके अंदर मोस्ट सबसे ज़्यादा बड़ा मेजर जो हम कह सकते हैं चेंजेस आया हुआ है। gstr-3b का जो पोर्टल है वो भी अपडेट हुआ है, तो उसके हिसाब से Tally ERP 9 ने अपने सॉफ्टवेयर को भी अपडेट कर दिया है ताकि हम डायरेक्टली gstr-3b का जो GS1 file बनाएंगे हम उसको किस तरीके से GST portal पे डालेंगे, तो वो सारी चीज़ें भी इन्होंने ध्यान में रखते हुए अपडेट किया है कि क्या क्या किया है ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा दोस्तों प्रैक्टिकली। अभी सिर्फ पॉइंट ऑफ व्यू है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। साथ ही साथ TDS की जो रिटर्न है, और आप लोग सभी जानते हैं कि जो उसका FVU version 6.6 है हर क्वार्टर में चेंज कर देते हैं, आप सभी जानते हैं। तो Tally ERP 9 ने भी उसके हिसाब से अपडेट किया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये कुछ पॉइंट थे जो आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था कि जो नया रिलीज आया है Tally ERP 9 का 6.6.1, उसके अंदर TDS की जो पेमेंट 194K है, gstr-3b में जो अपडेशन हुआ है, जो नेचर ऑफ पेमेंट होता है टैक्स का वो हो गया हमारा, और जो हमारा ये टैली रिपोर्टिंग ब्राउजर में क्या क्या हम देख सकते हैं, ये सारी चीज़ें पॉइंट ऑफ व्यू जो मेन थे वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। Tally ERP 9 को किस तरीके से अपडेट करेंगे ये मैंने आप लोगों को बता दिया है। इंस्टॉल करना आता है तो ठीक, नहीं आता तो कमेंट जरूर करके बता दें मुझे, ताकि उसके ऊपर भी मैं आप लोगों के लिए अलग से एक वीडियो बना दूं। वो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 मिनट की होगी, उसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लूँगा। तो I hope कि आप लोगों को दोस्तों ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके ऑन कर ले बेल बटन को। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप लोगों के लिए एक ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट किया गया है, तो अगर आप लोगों ने उसका अभी तक फ़ायदा नहीं लिया तो आप विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट पे जो कि है www.onlinegstservice.com। आप लोग स्क्रीन पे भी देख सकते होंगे, मैं इसको डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूंगा, डायरेक्टली आप वहां से भी जा सकते हैं। करीबन दोस्तों जब हमने वो स्टार्ट किया, एक महीना हो चुका है स्टार्ट किए हुए, तो हमारे पास सिर्फ 50 से 60 स्टूडेंट थे। आज के डेट में करीब 1500 से लेकर 2000 स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी अच्छी क्लासेस ऑनलाइन प्रोवाइड हो रहा है, तभी स्टूडेंट की जो ग्रोथ है वो बढ़ती जा रही है। तो अगर आप लोग भी सीखना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट पे जाए, विजिट करें और हमारे ऑनलाइन क्लास का फ़ायदा लें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे दोस्तों। Thank you so much.